Hey guys, welcome to Success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में नई वैकेंसीज की डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि निकाली गई है DRDL से, यानी कि defence research and development laboratory. यह हैदराबाद में स्थित है और यहाँ से वैकेंसीज आउट की गई है। गाइस, ये DRDO ही है और DRDO ही इसे लीड करती है, बिल्कुल इसकी सब्सिडरी है और यहीं से अप्रेंटिसशिप की वैकेंसीज आउट की गई है, जिससे कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट एलिजिबल हैं, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए गाइस, Official Notification के जरिए फुल डिटेल्स की जानकारी इस वीडियो में बात करेंगे, साथ में जानेंगे कौन-कौन से लोग एलिजिबल हैं, क्या eligibility condition, selection process and application process इसका क्या होने वाला है। Let start now. इससे पहले मैं बता दूं, आप हमारे चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल कॉल कर लें, ताकि इसी तरह लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब की अपडेट आपको पल पल मिलती रहे। तो गाइस, ये रही Official Notification, आप देख सकते हैं engagement of IT apprenticeship training at DRDL for the year 2020, 21, 22 के लिए। आप देख सकते हैं स्टाइपेंड जो भी मिलने वाले अप्रेंटिसशिप एक्ट 1961 के तहत सारी सिलेक्शन एंड स्टाइपेंड रूल सब कुछ एज लिमिट वगैरह क्राइटेरिया आपका रहेगा। चलिए यहाँ पर मैं ट्रेड की मैं बात करूँ, सबसे पहले आप देख सकते हैं फीटर है, टर्नर है, मशीनिस्ट है, मशीनिस्ट ग्राइंडर के लिए वैकेंसीज है। नेक्स्ट आपकी पैटर्न मेकर के लिए including carpenter, welder, electrician, mechanical tool maintenance के लिए diesel mechanic, mechanic RNAC वाले अप्लाई कर सकते हैं। लैब असिस्टेंट केमिकल के लिए है, electronic mechanic, CNC programmer cum operator COE जिसे बोलते हैं, और attendant operator chemical plant painter है, computer networking technician and COPA, सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ITI पास आउट होना चाहिए रिलेवेंट ट्रेड से। आपने ITI, NCVT, SCVT कहीं से भी किया है, आप अप्लाई कर सकते हैं, सभी कैंडिडेट एलिजिबल हैं। नेक्स्ट बात करूं इसमें फॉर्म फिल करके तो एज लिमिट की, तो जिसमें आप देख सकते हैं गाइस 15 साल से लेकर 24 साल का जो क्राइटेरिया है अप्रेंटिसशिप एक्ट 1961 के तहत, बिल्कुल वही रूल फॉलो होने वाला है। और ITI पास आउट होनी चाहिए, टेंथ पास विद ITI आप देख लीजिए। सिलेक्शन इसमें मेरिट बेसिस पे होगा या फिर आपको इंटरव्यू के लिए भी बुलाया जा सकता है। तो बेसिक सा इंटरव्यू होता है, फाइनली डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है और छोटी मोटी बातें पूछी जाती है आपसे, फिर आपके अच्छे मार्क्स वगैरह होते हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाता है। यानी कि सबसे बड़ा यहाँ पे मुद्दा है कि आपका मार्क्स कितना है टेंथ विद ITI में, उसी के हिसाब से हिसाब से आपकी सिलेक्शन होगी। फॉर्म फिल कैसे करना है, ऑफलाइन फॉर्म है गाइस, आपको फॉर्म फिल करना है और फॉर्म फिल करने के बाद आपको ये ईमेल आईडी जो दिखाई दे रहा है इस पर आपको सेंड करनी है एप्लीकेशन फॉर्म। उसके सारे जितने भी आपके रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स है सारे को स्कैन करना है, एक पीडीएफ फॉर्मेट में बनाना है और इस ईमेल आईडी को सेंड करना है। कब सेंड करना है देख सकते हैं आप, 15 फरवरी 2021 से पहले। तो डेट काफ़ी अच्छी है, अच्छा दिन है, 20-22 दिन आपके हाथ में बचा, आप आराम से ये रहा एप्लीकेशन फॉर्म, इसे प्रिंट आउट कीजिएगा, आराम से आप इसे फिल कर सकते हैं। कुछ नहीं, आप देख सकते हैं ट्रेड अप्लाइड फॉर फिल करना है और whether applied for DRDO online yes या नो, तो आप देश जैसा भी करना चाहते हैं वेदर येस नो आप देख सकते हैं इस तरह से। तो ऑनलाइन है आप, तो यहाँ पे यस करना है, सारे डॉक्यूमेंट्स आप सेंड करने हैं येस और नो ऑनलाइन, तो यस करना है। ऑनलाइन देख के आप आश्चर्यचकित मत होइएगा, आप ईमेल के ज़रिए फॉर्म फिल कर रहे हैं तो एक एक तरह का ऑनलाइन है। नेक्स्ट आपको अप्रेंटिसशिप तौर पे आपको जो रजिस्ट्रेशन नंबर मिला है एनसीवीटी पोर्टल पे, यानी कि न्यू पोर्टल पे, अप्रेंटिसशिप पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन भी करना आप कर लीजिएगा, नंबर मिल जाएगा, नंबर फिल कर देना। उसके बाद टेंथ की आपकी जो नाम क्या है टेंथ के सर्टिफिकेट पे, यानी कि जो आपका नाम है वो फिल करना है, जेंडर फिल करना है, date of birth, father's name, mother's name, caste details, उसके बाद पीडब्ल्यूडी आप हैं यस नो कर सकते हो। नेक्स्ट अपनी परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस फिल कर दीजिएगा, mobile number, Aadhaar number, bank account का नंबर, ट्रेड आपका क्या है आईटीआई में, और आईटीआई का इंस्टीट्यूट का नेम फुल आपको देना है। यहाँ पे आईटीआई की डिटेल्स आप दे दीजिएगा। सबसे पहले मैक्सिमम मार्क्स कितने थे, कितना आपने अटेंड किया, टोटल मार्क्स परसेंटेज कितने हुए, टेंथ की डिटेल्स भी बिल्कुल इसी तरह से फिल करना है, डिक्लेरेशन रीड करना है, यहाँ पे एक फ़ोटोग्राफ चिपकाना है, सिग्नेचर करना है, सारी डॉक्यूमेंट्स में जेरोक्स जो आप स्कैन कीजिएगा ओरिजिनल में भी तो उससे कोई प्रॉब्लम्स नहीं है, लेकिन आराम से आप इस पर सिग्नेचर कर लीजिएगा और स्कैन करना है अच्छे से। फिर आपको ये ईमेल आईडी पे एक पीडीएफ बनाकर आपको सेंड कर देनी है। इससे रिगार्डिंग आपकी जो भी इन्फॉर्मेशन आपकी मोबाइल के ज़रिए, ईमेल के ज़रिए आपको मैसेज मिल जाएगी गाइस। तो बस ये इतना छोटा सा ही इन्फॉर्मेशन है, होपफुली समझ आ चुका होगा अच्छे तरीके से। जो कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं कर सकते हैं, अपॉर्चुनिटीज़ काफ़ी अच्छी खासी आपको मिलती है इसमें भी। और वीडियो पसंद आई हो इसे लाइक करें, अपने ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।